Hello Student, स्वागत है आप सभी का हमारे इस लाइव स्ट्रीम bscbiowallah में। दोस्तों, प्रीवियस क्लासेस में मैंने आपको क्रोमेटोग्राफी के बारे में बताया। इसके बारे में, क्रोमेटोग्राफी के बारे में यदि आप वो वीडियो नहीं देखी हैं तो जाके एक बार देख लीजिए। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं gel-filtration_chromatography। किसके बारे में? Gel-filtration_chromatography। आइए स्टार्ट करते हैं। Very good afternoon all to all of you. आप सभी को नमस्कार, राम नाम, सत श्री अकाल, सलाम वालेकुम। Which are ever feel connected with let get started. तो आप लोग हेडिंग लगाएँगे इलेक्ट्रॉन क्रोमेटोग्राफी। चलिए हेडिंग लगाइए इलेक्ट्रॉन क्रोमेटोग्राफी। तो पहले आपको बता दें कि इलेक्ट्रॉन क्रोमेटोग्राफी होता क्या है और उसका उपयोग क्यों करते हैं। तो यह क्रोमेटोग्राफी का एक टाइप है। किसका टाइप है? क्रोमेटोग्राफी का। इसका उपयोग हम लोग मॉलिक्यूल्स का सेपरेशन करते हैं, लेकिन इसमें हम लोग इस क्रोमेटोग्राफ के द्वारा मॉलिक्यूल के वेट और साइज के अनुसार, वेट और साइज के अनुसार उसका हम लोग सेपरेशन करते हैं। तो आइए एक बार अपने चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ और समझते हैं कि नोट्स में क्या दिया गया है। तो gel-filtration_chromatograph is a chromatographic method. तो जेल फिल्ट्रेशन जो है यह एक क्रोमेटोग्राफिक मेथड है in which molecules in solution. इनमें इसमें क्या होता है कि सोल्यूशन के मॉलिक्यूल को सेपरेट किया जाता है। कब सेपरेट किया जाता है? उसके साइज के अनुसार और उसके वेट के अनुसार, यानी कि उसके साइज और शेप के अनुसार जो भी मॉलिक्यूल्स का वेट होगा, जो भी साइज होगा, उसके अनुसार से इसका सेपरेशन किया जाता है। यानी कि it means gel-filtration_chromatography separate the molecules on their size and molecular weight. यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि इस क्रोमेटोग्राफ के द्वारा हम लोग मॉलिक्यूल्स का सेपरेशन उसके साइज तथा उसके वेट के अनुसार करते हैं। It is usually used in large molecule and micro molecules. यानी कि इसका मतलब ये हुआ, यानी कि ये बड़े तथा लार्जर मॉलिक्यूल का, यानी कि बड़े और उससे भी बड़े मॉलिक्यूल्स का सेपरेशन करने के लिए किया जाता है। सच एज प्रोटीन, किसका? जैसे प्रोटीन का, इंडस्ट्रियल पॉलीमरेज का, तो इन सब का सेपरेशन किया जाता है। आइए पर्पस देखते हैं कि gel-filtration_chromatograph का पर्पस क्या है। तो आइए पर्पस को समझते हैं कि इसका क्या उद्देश्य है। Gel-filtration_chromatography is a type of size exclusive chromatography, can be used to their fractional molecules and complex in the sample into fractional with a particular. कहने का मतलब ये है कि जो gel-filtration_chromatography होता है वो साइज के अनुसार उसको हम लोग क्या करते हैं, सेपरेट करते हैं। यानी कि अगर किसी मॉलिक्यूल्स का साइज बड़ा है तो उसको हम लोग अलग तरीके से क्या करते हैं, अलग कर लेते हैं, और किसी का अगर छोटा है तो उसको अलग टाइप से कर लेते हैं। अभी हम लोग मेथड के माध्यम से देखेंगे कि किस प्रकार से मॉलिक्यूल्स का सेपरेशन हम लोग करेंगे। From the sample over combination of both operational gel, यानी कि इसमें दोनों प्रकार के पार्टिकल प्रेजेंट रहेंगे, बोथ पार्टिकल प्रेजेंट रहेगा सैंपल में, यानी कि लार्जर और स्मॉलर दोनों पार्टिकल प्रेजेंट रहेंगे, उसका हम लोग सेपरेशन करेंगे। Gel-filtration_chromatography separate the protein, यानी कि यह प्रोटीन को भी सेपरेट कर सकता है molecules on the basis of size, यानी कि उसके साइज के अनुसार यह प्रोटीन को भी सेपरेट करने का कार्य करता है। The separate is the separation is achieved by using a pore, यानी कि एक पोर के द्वारा, एक छिद्र के द्वारा इसका हम लोग सेपरेशन करेंगे। Gel matrix which to which molecules are separated, smaller size molecules pass through the pore while larger molecule are executed, executed through the gel matrix. यानी कि इसमें पोर होते हैं जिसके द्वारा छोटे मॉलिक्यूल्स आसानी से चले जाते हैं, बट बड़े मॉलिक्यूल्स ऊपर ही रह जाते हैं, यानी कि जो बड़े मॉलिक्यूल्स होते हैं वो अलग सेपरेट हो जाते हैं, छोटे मॉलिक्यूल्स अलग सेपरेट हो जाते हैं। तो आइए एक बार देखते हैं कि इसका मेथड क्या है। मेथड से पहले हम डायग्राम को समझते हैं कि डायग्राम में क्या बताया गया है। तो इसमें देखिए क्या है, ये आपका एक क्या है, ये आपका एक बीकर है, ठीक, बीकर है। इस बीकर में पोर्स लगे हुए हैं, ये छोटे-छोटे पोर्स लगे हुए हैं, छोटे-छोटे पोर्स लगे हुए हैं। अब क्या होगा, इसमें हम लोग सोल्यूशन को डालेंगे, इसके ऊपर हम लोग सोल्यूशन को रखेंगे, सोल्यूशन के रखेंगे। अब आप लोग देख रहे होंगे कि इसमें छोटे और बड़े दोनों मॉलिक्यूल्स हैं। कौन-कौन से, छोटे और बड़े। देखिए ये जो मॉलिक्यूल्स दिख रहे हैं आपको, ये वाले, ये सब छोटे मॉलिक्यूल्स हैं, ये सब छोटे मॉलिक्यूल्स हैं, ये सब छोटे मॉलिक्यूल्स हैं। बट ये जो दिख रहे हैं ये सब कैसे हैं, ये सब बड़े मॉलिक्यूल्स हैं। कैसे मॉलिक्यूल्स हैं, बड़े मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक। अब देखिए क्या होगा, इसमें जो पोर्स बने हुए उस बीकर में, जब हम लोग सोल्यूशन इसके ऊपर डाल देंगे तो क्या होगा कि छोटे मॉलिक्यूल्स, ठीक, ये देखिए लार्जर मॉलिक्यूल्स और ये स्मॉलर मॉलिक्यूल्स, लार्जर मॉलिक्यूल्स और स्मॉलर मॉलिक्यूल, ये किसका सोल्यूशन है, ये प्रोटीन का सोल्यूशन है। एक बार फिर समझिए, एक प्रोटीन का सोल्यूशन लेंगे, इस सोल्यूशन को इस बीकर में डाल देंगे।
अब इसमें कुछ क्या होंगे, बड़े मॉलिक्यूल्स होंगे, कुछ छोटे मॉलिक्यूल्स, यानी कि कुछ छोटे प्रोटीन होंगे और कुछ बड़े मॉलिक्यूल, बड़े प्रोटीन होंगे। अब क्या होगा, ये, ये जेल फिल्ट्रेशन है, ठीक, क्या है, जेल पार्टिकल का फिल्ट्रेशन करने वाला है, ठीक। अब इसमें क्या कहेंगे, जो जेल बीड्स होंगे, इसमें ये जो छोटे छोटे से आपको छिद्र दिखाई पड़ रहे हैं, पोर दिखाई पड़ रहे हैं, इसको हम लोग जेल बीड्स का नाम देते हैं, ठीक, किसका नाम देते हैं, जेल बीड्स और जेल पार्टिकल। अब क्या होगा, ये जो आपको दिख रहा है बीकर, इसको कॉलम बोलते हैं हम लोग, ठीक। अब इसमें क्या होगा, जो प्रोटीन का सैंपल हम लोग लिए रहेंगे, प्रोटीन का जो भी सैंपल हम लोग लिए रहेंगे उसको इस पेपर में डाल देंगे, इस बीकर में डाल देंगे। जब इसके थ्रू जब ये इंटर करेगा तो जो ये पोर्स बने रहेंगे उसमें छोटे मॉलिक्यूल्स यानी कि बीड्स में छोटे मॉलिक्यूल्स जाके फिट हो जाएंगे, यानी कि उसमें जाके क्या हो जाएंगे, एकत्रित हो जाएंगे। बट जो बड़े मॉलिक्यूल्स होंगे, जो कैसे मॉलिक्यूल्स होंगे, जो उसके साइज में बड़े होंगे, जो इस बिट्स में नहीं आ पाएंगे, वो इसके साइड से होते हुए, साइड से होते हुए एक पोर के द्वारा बाहर निकल जाएगा, यानी कि जो स्मॉलर पार्टिकल होगा वो रुक जाएगा और बड़े बड़े पार्टिकल क्या हो जाएंगे, वो धीरे से नीचे की तरफ यानी कि बिट्स की तरफ निकल जाएंगे और क्या होगा, वो बाहर की तरफ निकल जाएगा, जिसको हम लोग एकत्रित कर लेंगे। यानी कि बड़े मॉलिक्यूल को हम लोग इधर से एकत्रित कर लेंगे और छोटे मॉलिक्यूल्स को हम लोग बिट्स के द्वारा अलग कर लेंगे। तो इस प्रकार से इसका सेपरेशन करते हैं। मेथड में हम लोग देख लिया, तो मेथड में क्या है, gel filtration chromatography O R size exclusion chromatography, जिसको हम लोग एस ई सी यानी कि साइज एक्सक्लूजन क्रोमेटोग्राफी का नाम देते हैं। Separate the, separate the molecules on their size, जिसको हम लोग उसके साइज के अनुसार क्या करेंगे, सब सेपरेट करेंगे। फिल्ट्रेशन थ्रू ए जेल यानी कि जेल फिल्ट्रेशन के द्वारा। A gel a gel consist of spherical beads, जो जेल होते हैं वो गोलेकार बीड्स पाए जाते हैं, जिसमें क्या होता है, पोर होते हैं और उस पोर के द्वारा जो उसके साइज के स्पेसिफिक साइज के जो मॉलिक्यूल्स होंगे उसमें जाके फिट हो जाएगा, यानी कि separation occurs when molecules on different size. जिस साइज का वो पोर होगा उस साइज के मॉलिक्यूल्स उसमें जाके फिट हो जाएंगे और वो क्या हो जाएंगे, उस बीड्स में रह जाएंगे और बड़े मॉलिक्यूल्स यानी कि लार्जर जो बड़े मॉलिक्यूल्स होंगे वो पोर के माध्यम से यानी कि बड़े वाले जो होंगे वो क्या होंगे, पोर के बगल से निकलते हुए आउटसाइड यानी कि बाहर की तरफ हो जाएंगे, जिसको हम लोग अलग सेपरेट कर लेंगे। यानी कि बड़े वालों को हम लोग पोर के माध्यम से ले लेंगे और छोटे वाले को हम लोग बीड्स के माध्यम से ले लेंगे। तो इस प्रकार से जेल फिल्ट्रेशन करते हैं। अब आइए हम लोग समझते हैं एप्लीकेशन ऑफ जेल क्रोमेटोग्राफी। तो आप लोग हेडिंग लगाएंगे एप्लीकेशन ऑफ जेल क्रोमेटोग्राफी। क्या लगाएंगे, जेल क्रोमेटोग्राफी।
तो gel chromatography are widely used in separation of various compound are as follow, यानी कि जो जेल फिल्ट्रेशन हो गया है, जो Gel-Filtration_Chromatography टेक्निक है, इसके द्वारा हम इसका उपयोग वाइडली यूज यानी कि ज़्यादातर यूज वेरियस टाइप के यानी कि डिफरेंट टाइप के कंपाउंड को सेपरेट करने के लिए किया जाता है। फर्स्ट पॉइंट देखते हैं, it is used for the separation of small molecules such as protein and protein complexes, यानी कि इसका उपयोग हम लोग प्रोटीन तथा प्रोटीन के कॉम्प्लेक्स को सेपरेट करने के लिए करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में समझते हैं, it is used in the separation of polysaccharide, यानी कि ये पॉलीसेक्राइड को भी क्या करने के लिए, सेपरेट करने के लिए यूज किया जाता है। अगले पॉइंट समझते हैं हम लोग, it is used in separation of nucleic acid, जैसे डीएनए, आरएनए, ठीक, यानी कि ये डीएनए आरएनए को यानी कि न्यूक्लिक एसिड में उपस्थित डीएनए को और आरएनए को सेपरेट करने के लिए उपयोग किया जाता है। अगली पॉइंट देखते हैं, अगली पॉइंट यानी कि चौथे पॉइंट में समझते हैं हम, gel filtration play important role in separation of और separation and purification of enzyme, यानी कि इसका उपयोग हम लोग एंजाइम के प्यूरिफाई करने के लिए, उसको शुद्ध करने के लिए तथा उसको सेपरेट करने के लिए भी उपयोग किया जाता है। अगली पॉइंट है, it is used in the it is used in the filtration of biological micromolecules, यानी कि जो बड़े मॉलिक्यूल्स जैसे एंजाइम, प्रोटीन, लिपिड, फैट, ये सब जो चीज़ें होती हैं उसका उपयोग यानी कि जेल-फिल्ट्रेशन का उपयोग biomolecules sorry biological micro molecules का उपयोग किया जाता है इसको सेपरेट करने के लिए, यानी कि जो जेल-फिल्ट्रेशन है उसके द्वारा हम लोग बायोलॉजिकल माइक्रो मॉलिक्यूल्स को भी सेपरेट कर सकते हैं। अगली पॉइंट और लास्ट पॉइंट समझते हैं, it is used in the filtration of donator protein, यानी कि जो प्रोटीन डोनेट होती है, जो प्रोटीन डोनेट की जाती है उसको भी हम लोग सेपरेट करते हैं। सॉरी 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 ऐसे प्रोटीन जिस जो डीनेचर्ड होते हैं, कैसे होते हैं, डीनेचर्ड होते हैं, यानी कि प्रोटीन तीन प्रकार की होती है, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी, यानी कि इन तीनों प्रोटीन को हम लोग क्या कर सकते हैं, अलग कर सकते हैं, यानी कि डीनेचर्ड वाले प्रोटीन को भी हम लोग इसके द्वारा अलग कर लेते हैं। अब अगले लेक्चर में हम लोग एचपीएलसी यानी कि एचपीएलसी के बारे में स्टडी करेंगे, यानी कि अगले दिन हम लोग एचपीएलसी के बारे में, जो एचपीएलसी है उसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो एचपीएलसी का पूरा नाम क्या होता है, हाई परफॉर्मेंस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी, या फिर इसको हम लोग हाई प्रेशर लिक्विड क्रोमेटोग्राफी का नाम देते हैं।
तो अगले लेक्चर में हम लोग इसके बारे में चर्चा करेंगे। अगर आपको कहीं डाउट, कोई क्वेश्चन हो और अगर पीडीएफ की प्राप्ति चाहते हैं, आप पीडीएफ को प्राप्त करना चाहते हैं, तो आप हमारे WhatsApp number nine five nine eight three zero eight zero four four पे व्हाट्सएप के थ्रू मैसेज करके आप वहां से पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं और टेलीग्राम के लिंक से जुड़ के वहां पे अपनी तैयारी को कंप्लीट कर सकते हैं।